Hey everyone, welcome again. आज मैं जिस टॉपिक को लेके आई हूँ वो टॉपिक बहुत कॉमन है जो जनरली लोग अपने Rahu, Ketu और Shani की blessings के लिए करते हैं। और Shani की blessings के लिए क्या करते हैं? स्ट्रीट डॉग्स को फीड कराना। क्या? बिस्किट। और बिस्किट कौन से? शुगर वाले। और आप जानते हैं कि शुगर जो है बहुत डेंजरस है इनके लिए, और ये उस टाइम पे खा लेते हैं क्योंकि ये भूखे होते हैं, बट उसके बाद में जो हार्मफुल रिजल्ट निकलता है कि उनमें इचिंग स्टार्ट हो जाती है, उनकी स्किन प्रॉब्लम बढ़ जाती है, ठीक है। और शुगर तो इतना भयंकर असर डालती है डॉग्स पे कि जिसकी वजह से जो है वो बीमारी से ग्रस्त होकर तड़प तड़प के मरते हैं, ठीक है, क्योंकि वो इचिंग उनकी खत्म नहीं होती है। तो बेटर होता है कि अगर हमें ब्लेसिंग लेनी ही है तो हम वो ब्लेसिंग जो है पॉजिटिवली लें। किसी को हार्म करके हम सोच रहे हैं कि हमें ब्लेसिंग मिलेगी, तो वो ब्लेसिंग की बजाय जो है कहीं ना कहीं हमें वो भुगतान करना पड़ जाता है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे कि हमें डॉग्स को फीड कराने के लिए मीठे की जरूरत नहीं होती, हमें उनको फीड कराने के लिए घर की रोटी भी चल जाती है। वो घर का खाना खा लेते हैं, वो रोटी खा लेते हैं, वो और भी बहुत जैसे दलिया हो गया, चावल हो गए, वो खा लेते हैं, ठीक है। बट कोशिश ये करें कि आप जो बिस्किट खिलाएं, अगर आप चाहते हैं उनको बिस्किट खिलाना तो शुगर फ्री खिलाएं, ताकि उनका पेट भरे बट कोई बीमारी ना लगे, ठीक है। I wish, I hope कि आप समझ गए होंगे और फ्यूचर में इन सारी चीज़ों के कुप्रभाव से बचने के लिए आप जो है आ, कुछ चीज़ों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। और किसी भी बेजुबान जानवर को हमसे कोई दिक्कत ना हो, हमसे उनकी जीवन आ, में उनकी कोई कठिनाई ना आए, बस हम यही चाहते हैं, ठीक है। टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड और take care of your loved ones, take care of your pet और take care of your street dogs और जितने भी जानवर हैं उनका ध्यान रखें, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटिंग करें। Thank you, have a great day.